Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं थोड़ी देर में आ रहा हूँ, वो थोड़ी देर में घर पहुँच जाएगा, हम थोड़ी देर में मार्केट जा रहे हैं, थोड़ी देर में बात करते हैं। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बोलने के लिए हम इन अ वाइल का यूज़ करते हैं। इन अ वाइल का मतलब होता है थोड़ी देर में। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसका रूल बहुत ही सिंपल है। सेंटेंस की स्टार्टिंग होती है हमारे सेंटेंस के मेन पार्ट से, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, और इसके बाद इन अ वाइल आता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मैं थोड़ी देर में आ रहा हूँ। I am coming in a while. I am coming in a while. वो थोड़ी देर में घर पहुंच जाएगा। He will reach home in a while. He will reach home in a while. हम थोड़ी देर में मार्केट जा रहे हैं। We are going to the market in a while. We are going to the market in a while. थोड़ी देर में बात करते हैं। Let's talk in a while. Let's talk in a while. मुझे अभी भूख नहीं है, मैं थोड़ी देर में खा लूँगी। I am not hungry right now. I will eat in a while. I am not hungry right now. I will eat in a while. थोड़ी देर में मेरी कोचिंग का वक्त हो जाएगा। It will be time for my coaching in a while. It will be time for my coaching in a while. थोड़ी देर में खेलना, पहले अपना होमवर्क पूरा करो। Play in a while, first complete your homework. Play in a while, first complete your homework. ये डिनर का वक्त है, मैं थोड़ी देर में तुमसे बात करती हूँ। It's time for dinner, I talk to you in a while. It's time for dinner, I talk to you in a while. वो थोड़ी देर में टहलने के लिए बाहर चला गया था। He went out for a walk in a while. He went out for a walk in a while. अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं थोड़ी देर में तुम्हें फ़ोन करूँगा। इसको हम english में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।